नमस्कार दर्शकों, मैं sushil प्रजापति आप सभी का स्वागत करता हूं sab kuch vichitra ultimate पर। दर्शकों, आज हम बात करने वाले हैं कि किन तीन लोगों की, किन तीन व्यक्तियों की हमें भूल से भी निंदा नहीं करनी चाहिए, भूल से भी chugli nahi karni chahiye. दर्शकों, वैसे तो हमें कभी किसी की chugli nahi karni chahiye, लेकिन ना तो हर व्यक्ति एक जैसा होता है, ना उसकी मानसिकता एक जैसी होती है, ना वो कहने से मानते हैं। तो इसीलिए एक नियम हर किसी व्यक्ति पे लागू नहीं होता है। लेकिन फिर भी आज हम बात करने वाले हैं कि किन तीन लोगों की भूल से भी हमें निंदा नहीं करनी चाहिए, chugli nahi karni chahiye और उसके क्या दुष्परिणाम होते हैं। ये केवल हम जो हमारी स्मृतियां हैं, जो हमारे कानूनी ग्रंथ थे, जो हमारे ऋषि मुनि थे, जो वो बता के गए हैं, उनके बेस पे हम बात कर रहे हैं। केवल इसका जो बेस है वो आध्यात्मिक बेस है, कोई एस्ट्रोलॉजिकली बेस नहीं है। तो सबसे पहला जो व्यक्ति है जिनकी हमें कभी भूल से भी निंदा नहीं करनी चाहिए, वे हैं हमारे माता-पिता। हमें कभी भूल से भी अपने माता-पिता की बुराई नहीं करनी चाहिए, कभी निंदा नहीं करनी चाहिए। उन्होंने हमें जन्म दिया है, उन्हीं के कारण आज हम सांस ले पा रहे हैं। हम चाहे कुछ भी कर लें, लेकिन उनके ऋण को, उनके इस कर्ज को उतार नहीं सकते। तो सबसे पहले हमें क्या काम करना है कि यदि हम करते हैं बुराई तो हमें आज से ही ये छोड़ देनी है। सबसे पहले माता-पिता वो व्यक्ति हैं जिनकी हमें बुराई नहीं करनी चाहिए। वैसे तो हमें किसी की भी बुराई नहीं करनी चाहिए, लेकिन इस वीडियो में हम बात करेंगे वो तीन व्यक्ति कौन से हैं जिनकी हमें भूल से भी कभी निंदा नहीं करनी चाहिए, कभी बुराई नहीं करनी चाहिए। सबके माता-पिता एक जैसे नहीं होते हैं, सबकी मानसिकता एक जैसी नहीं होती है, सब एक टाइप से अपने बच्चों को नहीं पाल सकते। सभी माता-पिता सारी सुख सुविधाएं या एक जैसी सुख सुविधाएं नहीं दे सकते सभी अपने बच्चों को, और सबकी मानसिकता, सबका आचार व्यवहार अलग-अलग होता है। तो दर्शकों, कभी-कभी हमारे समाज में, हमारे घरों में ऐसी परिस्थितियां उत्पन्न हो जाती हैं जिनके कारण लोग माता-पिता की बुराई करना शुरू कर देते हैं, पैसों के लिए, प्रॉपर्टी के लिए, ज़मीन जायदाद के लिए, बंटवारे के लिए, इन सब के लिए। तो सबसे पहली बात हमें ये जाननी है कि जिसने हमें जन्म दिया है, जिस जिसके कारण हम यहाँ हैं, अस्तित्व में हैं, उनकी हमें भूल से भी कभी बुराई नहीं करनी चाहिए। और क्यों नहीं करनी चाहिए वो भी हम आगे जानेंगे। दूसरा जो व्यक्तित्व है वो है हमारे गुरु। हमें कभी भूल से भी अपने गुरु की निंदा नहीं करनी चाहिए, कभी chugli नहीं करनी चाहिए। आज के समाज में गुरु के विभिन्न विभिन्न रूप हमारे सामने आते हैं। जब बच्चा स्कूल या कॉलेज में पढ़ाई करता है और जो शिक्षक होते हैं वो भी उनके गुरु ही होते हैं। आजकल समाज में ये बहुत ही प्रचलन में है कि जैसे ही टीचर उनका क्लास से निकलता है तो वो तुरंत बुराई करनी शुरू कर देते हैं। दर्शकों, ये गलत बात है, इसके भी हमें दुष्परिणाम झेलने पड़ते हैं। पहले जो गुरु होते थे वो आध्यात्मिक गुरु होते थे, लेकिन आज के जितने भी क्षेत्र हैं समाज में सबके लिए अलग-अलग गुरु हैं, जिनसे हमें एक दिशा मिलती है, जिनसे हमें सीखने का मौका मिलता है। क्योंकि जब बच्चा उत्पन्न होता है, यदि उसे ऐसा ही छोड़ दिया जाए तो वो कभी कुछ नहीं सीख पाएगा। सबसे पहले जो गुरु हैं वो माता-पिता हैं, दूसरे हमारे जो शिक्षक हैं वो हमारे गुरु हैं, जो हम स्कूल में पढ़ाई करते हैं। जो आध्यात्मिक गुरु होते हैं वो जीवन में केवल एक ही बनाए जाते हैं, जो मोक्ष तक हमें लेके जाते हैं, मोक्ष का रास्ता दिखाते हैं, वहाँ तक जाने का रास्ता दिखाते हैं। जितनी भी कठिनाइयाँ होती हैं उनमें वो हमारे साथ होते हैं। तो हमें भूल से भी अपने गुरु की निंदा नहीं करनी चाहिए। तीसरे जो व्यक्ति हैं वो हैं एक संत, एक साधु। दर्शकों, हमारी जो ये प्राचीन संस्कृति है उसके जो प्रतीक हैं, जो हमारा सनातन धर्म है उसके जो प्रतीक हैं वो साधु संत हैं। वो ही एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक उस ज्ञान को पहुंचाते हैं और वो धीरे-धीरे हमारे माध्यम तक पहुंचता है। जितने भी हमारे कानूनी ग्रंथ हैं, जो स्मृतियां हैं, जो पहले होते थे, वो उन्हीं की देन है। धर्म की रक्षा के लिए यही लोग आगे बढ़ते हैं। तो हमें कभी भी एक साधु, एक सच्चे संत की कभी भी बुराई नहीं करनी चाहिए, कभी निंदा नहीं करनी चाहिए, कभी chugli नहीं करनी चाहिए। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि अगर कोई साधु संत कोई क्राइम करता है तो आप उसकी इन्फॉर्मेशन पुलिस को ना दें, ज़रूर दें, लेकिन सामान्य तौर पर हमें किसी साधु संत की बुराई नहीं करनी चाहिए। जैसे कि हमारे घर पे कोई साधु संत मांगने के लिए आ गया, खाने के लिए आ गया, तो आप उसके जाने के बाद तुरंत उसे ताना देना शुरू कर दें या फिर उसकी बुराई करना शुरू कर दें। यदि आपके पास खाना है तो आप दे सकते हैं, लेकिन बुराई करने की ज़रूरत नहीं है। इन सब का कारण क्या है कि हमें इन तीन लोगों की बुराई नहीं करनी चाहिए। वैसे तो हमें किसी की भी बुराई करनी नहीं चाहिए, उसका कुछ लाभ नहीं होता है, उसके दुष्परिणाम ही हमें झेलने पड़ते हैं। कारण क्या है दर्शकों, व्यक्ति का जो जन्म हुआ है वो मोक्ष के लिए हुआ है, ताकि वह मोक्ष प्राप्त कर सके, क्योंकि मनुष्य का जन्म आम जन्म नहीं है।
ये काफ़ी परीक्षाओं के बाद, काफ़ी कीड़े मकोड़े, पेड़ पौधे की योनियों में जाने के बाद ये जन्म मिलता है। तो ये जो जन्म है हमें ऐसे ही व्यर्थ नहीं करना चाहिए। व्यक्ति के पास अपने ही कर्म बहुत होते हैं काटने के लिए, तो उन पे ध्यान देना चाहिए, सत्कर्म करने चाहिए, दूसरों की सहायता करनी चाहिए, अच्छे विचार समाज में फैलाने चाहिए, अच्छी सोच विकसित करनी चाहिए, ना कि हमें ये बुराई वाली जो लीक है ये नहीं पकड़नी चाहिए। इसका होता क्या है, इसके साइड इफ़ेक्ट क्या होते हैं, इसके दुष्परिणाम क्या होते हैं कि सामने वाले व्यक्ति की जिसकी हम बुराई कर रहे हैं उनके भी कर्म हमको काटने पड़ जाते हैं। उनके लिए तो ये अच्छी बात है कि हम उनके कर्म काट रहे हैं, क्योंकि बुराई करना बहुत खतरनाक होता है। मान लो किसी ने बुरे कर्म किए हैं या फिर मोक्ष के रास्ते पे कोई है, आप उनकी बुराई करना शुरू कर दो, जो उनके इष्ट देव हैं वो उनसे ज़्यादा प्रसन्न होंगे, जो आपके इष्ट देव हैं वो आपसे रुष्ट हो जाएंगे, और प्लस आपको उनके जो है जितने भी कर्म हैं वो काटने पड़ जाएंगे। उनके लिए तो मोक्ष का रास्ता साफ हो गया, उनके लिए तो वो जो रास्ता था, जो कठिन रास्ता था, वो आपने आसान कर दिया, लेकिन जो आपका रास्ता चाहे सरल भी था वो आपने अपने लिए कठिन बना लिया। तो इसीलिए हमें कभी किसी की बुराई नहीं करनी चाहिए, कभी किसी की chugli nahi karni chahiye, निंदा नहीं करनी चाहिए। इसका जो बेस है वो आध्यात्मिक बेस है, एस्ट्रोलॉजिकली बेस नहीं है इसका। आने वाले वीडियो में हम बात करेंगे, यदि हम किसी की चुगली या बुराई या निंदा करते हैं तो आपके कुंडली के अनुसार आप पे क्या नेगेटिव इफेक्ट पड़ते हैं, आप किस प्रकार प्रभावित होते हैं, और वो कौन लोग थे जो कभी किसी की निंदा नहीं करते थे और वो इतने चतुर क्यों थे, वो क्यों जानते थे इस बात को और उसका कैसे वो लाभ उठाते थे। ये इसका जो बेस रहेगा, इसका ज्योतिष बेस रहेगा। ग्रहों के माध्यम से हम जानेंगे कि आप कैसे उसका बहुत ही अच्छा फल प्राप्त कर सकते हैं, क्योंकि आजकल की जो जनरेशन है उनमें एक ट्रेंड है गाली देने का। किस प्रकार वाणी, किस प्रकार ये दोषपूर्ण वाणी उनके एक जीवन के हिस्से को खराब कर रही है, ज्योतिष के माध्यम से हम जानेंगे, और इसके क्या साइड इफेक्ट होते हैं, दूसरों की निंदा करना, दूसरों की गाली, दूसरों को गाली देना, उसके क्या साइड इफेक्ट होते हैं। तो दर्शकों, आशा करते हैं आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। अंत में विदा लेते हैं। ओम दुर्गा नमः।